Hello friends, this is Bhavna here, welcome to Let's Crack. तो कैसे हैं सभी? सभी अच्छे ही होंगे। नवरात्रे चल रहे हैं, आज सप्तमी है तो नवरात्रे भी पूरे ही होने वाले हैं। कल मतलब किसी के यहाँ समापन हो जाएगा अष्टमी में, किसी के यहाँ नौवीं में हो जाएगा। आज तो मोस्टली सभी का ही फास्ट रहता है, ठीक है, जो भगवान से जुड़े हुए हैं। अब जिनका फास्ट नहीं होगा वो बोलेंगे कि हम भी भगवान से जुड़े हुए हैं लेकिन हम फास्ट नहीं रखते हैं। तो देखो ऐसी भी बात है, मुझसे भी ज़्यादा व्रत वगैरह रखे नहीं जाते क्योंकि चक्कर आ जाते हैं बिना खाए, तो खा के भी रख सकते हैं, कुट्टू खाओ दबा के <laughs> ठीक है। तो अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें क्योंकि यूपी टेट की CDP हम कर रहे हैं, बहुत सारी क्लासेस हम कर चुके हैं, ठीक है। तो आज हम करने वाले हैं individual differences, जो कि सी टेट के लिए भी हेल्पफुल है और यूपी टेट के लिए भी, मतलब सभी में ही आता है। देखो जो CDP होती है ना वो सभी में कॉमन होती है, ठीक है। सभी सब सभी, चाहे वो एमपी टेट हो, चाहे वो बिहार टेट हो, चाहे वो रीट हो, यूपी टेट हो, सुपर टेट हो, सभी में ही आती है। अब डिफरेंस क्या है, जो सी यूपी टेट है, रीट है, इनमें तो आता है कंटेंट, और जो सी टेट की CDP है उसमें पेडागोजिकल एस्पेक्ट ज़्यादा पूछा जाता है। ये भी पूछा जाता है लेकिन पेडागोजिकल अप्लाइंग क्वेश्चन आते हैं कि बच्चा ऐसे कर रहा है, वैसे कर रहा है, या उसके अंदर ये अंतर है, differences है तो क्या है, तो इस तरह के क्वेश्चन उसमें ज़्यादा पूछे जाते हैं। बस ये डिफरेंस है। ऐसा नहीं है कि भाई एमपी टेट है तो उसके लिए अलग से ही CDP बनेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। सब तो सब कुछ बीएड की बुक से ही तो बन के आ रहा है, ठीक है। बस क्वेश्चंस थोड़े से अलग हो जाते हैं। क्वेश्चन जब हम प्रैक्टिस करते हैं तो हमारे कंसेप्ट क्लियर कट हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें अप्लाई करनी करना आ जाता है चीज़ों को। तो हम कर रहे हैं यूपी टेट की CDP, ऑलमोस्ट 20 से ज़्यादा क्लासेज हो चुकी हैं। अगर आपने नहीं देखी हैं तो जाकर देख लें, प्लेलिस्ट बनी हुई है। प्लेलिस्ट में अगर थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो रही है वीडियोज़, मैं उन्हें ठीक कर दूंगी, टाइम नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। एक तो पूजा भी है, मतलब पूजा चल रही है आजकल और फास्ट भी है, तो इस वजह से थोड़ा सा डिस्टर्बेंस सा हो रहा है, मतलब इम्बैलेंस चल रही है चीज़ें, लेकिन मैं उन्हें सही कर दूंगी, बिल्कुल तरीके से सीरियल वाइज लगा दूंगी, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी ऑन कर लें, और अगर आप बीएड कर रहे हैं, फर्स्ट ईयर में हो चाहे सेकेंड ईयर में हो, तो सब्सक्राइब कॉलेज विद भावना को भी कर लें, क्योंकि यहाँ भी क्लासेस चली हुई हैं बीएड की, क्योंकि बीएड के एग्जाम भी नज़दीक ही हैं, जो लोग बीएड में होंगे उन्हें पता है, ठीक है। तो दोनों ही चैनल आपके लिए बेनिफिशियल हैं। बाकी अगर इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक का ये फेसबुक पेज है, ये मेरी फेसबुक आईडी है। टेलीग्राम पे आप सभी लोग जुड़े हुए हैं, जो नहीं जुड़े हैं वो let's crack official, let's crack 1623 official search कर सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, क्योंकि जो मैं कराऊंगी वहाँ पीडीएफ मैं आपको दे दूंगी। अब काफ़ी दिन से पीडीएफ नहीं जा रही है क्योंकि आप लोग कमेंट ही नहीं करते हैं, तो मैं मुझे याद भी नहीं रहता है, ये बात हुई।
बाकी आज हमारा जो टॉपिक है वो है individual differences, यानी व्यक्तिगत विभिन्नता, व्यक्तिगत अंतर, कुछ भी कह सकते हैं। कहने का मतलब है जो हर एक इंडिविजुअल में differences पाए जाते हैं, कुछ ना कुछ अंतर सभी में पाए जाते हैं। जैसे मैं हूँ, मेरी बहन है तो मेरी बहन में और मुझ में बहुत अंतर है। कोई जुड़वा बहन भाई है तो उनमें भी अंतर पाया जाता है। आपके घर में आप दो बहन भाई हों, चार हों तो सारे अलग अलग होंगे। किसी का इंटरेस्ट कुछ होगा, किसी की शक्ल कैसी होगी, कोई सुंदर होगा, कोई काला होगा, कोई पतला होगा, कोई मोटा होगा। तो ये सब क्या होते हैं, ये individual differences होते हैं, व्यक्तिगत विभिन्नताएं होती हैं। ठीक है, तो टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, पढ़ते हैं क्या होता है individual differences. Stand for the variation among individuals, यानी जो भी लोगों में वेरिएशंस पाए जाते हैं, जो भी किसी व्यक्ति में अंतर पाए जाते हैं, किसके रिगार्ड में, फिजिकली भी हो सकते हैं भाई, फिजिकल शारीरिक तरीके से भी हो सकते हैं, कोई मोटा है तो कोई पतला भी हो सकता है, किसी भी तरह का हो सकता है। मेंटली भी हो सकते हैं, यानी कोई होशियार है कोई डल भी हो सकता है, तो ये भी व्यक्तिगत अंतर है। इमोशनली कोई स्ट्रोंग भी हो सकता है, कोई वीक भी हो सकता है, कोई जल्दी रो देता है, कोई बिल्कुल भी नहीं रोता है, है ना। सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से भी हो सकता है, कोई सामाजिक तरीके से बहुत अच्छा हो, समाज में एक्टिव रहता हो, कोई बिल्कुल भी सामाजिक ना हो, तो किसी भी तरह के individual differences हो सकते हैं। ठीक है, आगे भी पढ़ लेते हैं कि क्या होता है individual differences. किन्हीं दो व्यक्तियों में जो व्यक्तिगत विभिन्नताएं पाई जाती है, व्यक्तिगत अंतर जो पाया जाता है, यानी दो व्यक्तियों में जो अंतर पाए जाते हैं, दो में, दो चार में, जितने भी लोग हैं सब यूनिक हैं, जो अंतर पाए जाते हैं उसे बोलते हैं हम individual differences या व्यक्तिगत विभिन्नताएं। ठीक है, सिंपल है। ठीक है, ये क्या है, हम इसकी मात्रा नाप सकते हैं, जैसे कि फिजिकल differences हम माप सकते हैं, भाई कोई मोटा है कोई पतला है तो हम उसे माप सकते हैं, देख देख के भी पता चल जाएगा। कोई लंबा है कोई छोटा है, ये differences भी हम माप सकते हैं। मेंटली कोई होशियार है कोई डल है, वो आईक्यू से माप सकते हैं। तो इसी तरीके से मात्रात्मक भी है, संख्यात्मक भी है ये। ठीक है, अब दो डेफिनेशन है, इसकी डेफिनेशन तो बहुत सारी है, लेकिन बी एफ स्किनर की और टेलर की देख लेते हैं। बाकी जो भी डेफिनेशन पूछी जाती है वो क्वेश्चंस के थ्रू भी हो जाती है। डेफिनेशन किसी को किसी को भी याद नहीं रहती है, एक दो याद रहती है, बस उन्हें ही कर लें। ठीक है, डेफिनेशन याद करने का कोई भी ऐसा तरीका नहीं है, शॉर्ट ट्रिक बस रट के ही हो सकती है। बी एफ स्किनर ने एक डेफिनेशन दी है कि स्किनर के अनुसार मापन किए जाने वाला प्रत्येक पहलू व्यक्तिगत विभिन्नता के अंतर्गत आता है, यानी जिसे हम माप सकते हैं <clears throat> वो व्यक्तिगत विभिन्नता के अंदर आता है, चाहे वो हाइट हो, चाहे वो वेट हो, चाहे वो साइज हो, चाहे वो शेप हो, कुछ भी हो सकता है, चाहे वो फेस फीचर्स हो, कुछ भी। ठीक है, टेलर ने क्या कहा है, सबके अपने अपने व्यूज होते हैं। टेलर के अनुसार क्या है, शारीरिक दृष्टि से रंग, रूप, आकार आदि की विभिन्नता को व्यक्तिगत भिन्नता कहते हैं। यानी रंग, रूप, आकार में कोई अलग है शारीरिक दृष्टि से, यानी हमारी नज़र में उसमें कुछ भी अंतर दिखाई दे रहा है तो वो क्या है, व्यक्तिगत भिन्नता है। ठीक है, आगे चलते हैं, फिर इसके नेचर और कैरेक्टरिस्टिक देख लेते हैं, यानी इसकी प्रकृति कैसी है, क्या इसके अंदर विशेषता है। <clears throat> देखो ये ये लाइन तो हम ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में पढ़ते आ रहे हैं कि no two individuals are completely equal, यानी दो इंडिविजुअल कभी भी एक जैसे नहीं हो सकते, इवन जुड़वा बच्चे भी एक जैसे नहीं होते हैं। जैसे कि आपने अपने घर में देखा होगा किसी को ट्विंस बेबी हुए हों तो उनमें भी अंतर पाए जाते हैं। लड़क लड़की लड़की है तो दोनों लड़कियों में भी अंतर पाए जाएंगे, एक होशियार होगी एक डल होगी, या फिर एक सुंदर हो सकती है एक थोड़ी सी काली हो सकती है, एक मोटी हो सकती है एक पतली हो सकती है, तो उनमें भी differences पाए, पाए जा सकते हैं। तो ट्विंस चिल्ड्रन में भी differences पाए जाते हैं, कोई भी इंडिविजुअल एक जैसा नहीं है, ठीक है। Inclination of individual in any group is towards the mean और एवरेज स्कोर, यानी कहने का मतलब क्या है, जो झुकाव है ना एक जैसा, वो किसकी तरफ है, एवरेज की तरफ। देखो एवरेज चीजें जो है ना वो ज्यादा पाई जाती हैं, एवरेज प्राप्तांक ज्यादा पाया जाता है, उसकी तरफ झुकाव ज्यादा रहता है। कैसे, क्लास में पचास बच्चे हैं, ठीक है, पचास में से मुश्किल से पांच या पांच या तीन बच्चे ऐसे होंगे जो टॉपर होंगे, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ठीक है, और पा, पांच भी मान सकते हैं कि उनमें कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी पाई जाएगी, लेकिन चालीस जो बच्चे हैं वो एवरेज होते हैं, है ना। <clears throat> तो एवरेज की जो स्टेबिलिटी है, एवरेज का जो इंक्लिनेशन है वो थोड़ा सा हाई रहता है, ठीक है, एवरेज की तरफ झुकाव ज़्यादा रहता है। जैसे कि इस भारत में एवरेज हम गुणांक निकाल सकते हैं कि एवरेज लोग जॉब करते हैं इतने परसेंट लोग, तो क्या है एवरेज लोग हर जगह ज़्यादा पाएंगे, चाहे दिमाग से हो किसी भी तरीके से हो, ठीक है। Individual differences basis of different types of development of man, यानी क्या है, व्यक्तिगत विभिन्नता मनुष्य के विभिन्न प्रकार के विकास का आधार है, अलग अलग विकास सबका होता है, ठीक है। इसे हम मेजर कैसे कर सकते हैं, फिजिकली भी मेजर कर सकते हैं, फिजियोलॉजिकली फंक्शन जो होते हैं उनसे भी मेजर कर सकते हैं, मोटर कैपेसिटी से मोटर कैपेसिटी से भी कर सकते हैं कि भाई किसी की कैचिंग पावर बहुत तेज है। क्लास में आपने देखा होगा कि कोई बच्चा होशियार हो, उसे वो चाहे पीछे ही क्यों ना बैठा हो, उसकी मोटर कैपेसिटीज इतनी ज़्यादा होती हैं कि वो पीछे से भी इतना ज़्यादा कैच कर लेगा, पीछे बैठ के भी टॉप कर सकता है, है ना। कोई ऐसा है कि आगे बैठ के भी नहीं पढ़ पाता, तो किसी की हर किसी की मोटर कैपेबिलिटी क्या है, अलग होती है, ठीक है। individual differences एग्जिस्ट करता है कि भाई इंटेलिजेंसी में होशियार और डल में भी कर सकता है, एवरेज में भी अंतर पाया जा सकता है, अचीवमेंट में पाया जा सकता है कि किसी के नब्बे परसेंट आ रहे हैं, किसी के साठ भी मुश्किल से आ रहे हैं, है ना। इंटरेस्ट भी अलग अलग हो सकता है, किसी को स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट है, किसी को कुकिंग में है, किसी को फैशन में है, किसी को पढ़ाई में है, ठीक है। एटीट्यूड सबका अलग हो सकता है, किसी का बिहेवियर कैसा, किसी का एटीट्यूड कैसा है, ठीक है। वैल्यूज सबके अलग हो सकते हैं, किसी के वैल्यूज कुछ हैं, किसी के, भाई सबकी थिंकिंग अलग है, मेरे वैल्यूज अलग हैं, आपके अलग हैं। मैं पूजा करती हूँ, आप पूजा में विश्वास नहीं रखते होंगे। कोई ऐसा है कि बहुत ज़्यादा पूजा में विश्वास रखता है, मैं इतनी ज़्यादा पूजा नहीं करती हूँ, तो सबके वैल्यूज अलग हो सकते हैं, ठीक है। सबका एडजस्टमेंट अलग हो सकता है कि मैं चार लोगों के साथ एडजस्ट कर रही हूँ, मेरी बहन दस लोगों के साथ एडजस्ट कर रही है, तो क्या है, सबका एडजस्टमेंट भी अलग हो सकता है, ठीक है।
पर्सनैलिटी ट्रेट भी अलग हो सकते हैं, यानी जो क्या बोलते हैं व्यक्तिगत अंतर है, व्यक्तिगत लक्षण है, वे भी अलग हो सकते हैं, ठीक है। हर व्यक्ति के लक्षण कहीं ना कहीं अलग होते हैं, ठीक है। और किस में एग्जिस्ट करता है, सेक्स भी अलग हो सकता है। जैसे कि सेक्स में क्या हो सकता है, लड़कियां जल्दी मैच्योर हो जाती हैं या लड़कियां ज़्यादा समझदार होती हैं एज कंपेयर टू बॉयज़, ठीक है। लड़के क्या हैं, ज़्यादा रेस्पॉन्सिबल होते हैं एज कंपेयर टू गर्ल्स, ठीक है। उन पे जिम्मेदारी रहती है पूरे घर की। एज के अकॉर्डिंग भी differences हो सकते हैं कि एक बच्चा पढ़ने में होशियार है ज़्यादा एज वाला, जो थोड़ी उससे कम एज वाला है वो कम होशियार है, ठीक है। तो नस्ल के बेस पे भी हो सकते हैं, सोशल क्लास के बेस पे भी differences पाए जा सकते हैं कि भाई अमीर का बच्चा है तो अगर वो डल भी है और उसे एनवायरनमेंट अच्छा मिल रहा है तो वो आगे जा सकता है, गरीब का बच्चा है तो वो पीछे रह सकता है। सोशल क्लास में भी differences हो सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं फिर दो तरह के, देखो अगर जनरल तरीके से देखा जाए तो बहुत सारे टाइप्स होते हैं। दो तरह के ये हैं इंटर individual differences, और आगे बहुत सारे टाइप हमें देखने के लिए पढ़े मिलेंगे, ठीक है। मेनली दो होते हैं, इंटर और इंट्रा, ठीक है। बाकी जो स्पेसिफिक है उन्हें भी हम आगे पढ़ेंगे। इंटर individual differences यानी अंतर व्यक्तिगत अंतर, यानी दो लोगों में differences जो पाए जाते हैं, जो मापने योग्य हैं, जिन्हें हम मीजर कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी दो इंसान को खड़े करो, उनमें कोई भी जो भी अंतर आपको दिखाई दिए वो होता है इंटर इंडिविजुअल, किसी भी दो इंसान में, ठीक है। दूसरा होता है इंट्रा इंडिविजुअल, यानी खुद से ही किसी भी एक पर्सन के अंदर क्या हो, व्यक्तिगत भिन्नता पाई जाए। कैसे? जैसे कि देखने में कोई आदमी बहुत ज़्यादा फिट लग रहा हो, जैसे कि सुशांत सिंह राजपूत ही थे, ठीक है, वो डिप्रेशन में थे लेकिन वो देखने में बिल्कुल फिट थे, लेकिन उन वो अंदर से डिप्रेस्ड थे, ठीक है, यानी देखने में फिट अंदर से दिक्कत हो रही है, तो वो होता है इंट्रा individual differences, यानी खुद में ही विभिन्नताएं पाई जाएं, खुद में ही अंतर मिले, ठीक है, कि बॉडी तो देखने में ठीक लग रही है लेकिन अंदर से दिक्कत है, या फिर कोई देखने में फिजिकली फिट लग रहा है मेंटली इल है, तो वो क्या है, इंट्रा individual differences है, ठीक है। और इंटर इंडिविजुअल यानी दो लोगों में जो differences पाए जाते हैं, दो या दो से ज़्यादा, ठीक है। जैसे ये क्लास है, क्लास में पचास बच्चे हैं तो सब अलग अलग तरीके के होते हैं, किसी में कुछ क्वालिटी है, किसी में कुछ क्वालिटी है, ठीक है, तो वो हुआ इंटर individual differences. और किसी एक ही बच्चे के अंदर differences पाए जाएं तो वो है इंट्रा individual differences. जैसे कि कोई बच्चा देखने में बहुत ज़्यादा होशियार लग रहा हो, चश्मे वश्मे उसने लगाए हुए हैं, लेकिन वो बिल्कुल जड़ बुद्धि हो, तो वो भी इंट्रा इंडिविजुअल हो सकता है। देखने में बहुत सही लग रहा है बच्चा और अंदर से बीमार है बहुत ज़्यादा, उसके पेट में दर्द है, कुछ भी उसे दिक्कत हो सकती है, तो वो क्या है, इंट्रा इंडिविजुअल है, ठीक है। आगे चलते हैं फिर कुछ और भी टाइप्स हैं individual differences के, कि किस टाइप के इंडिविजुअल डिफरेंस होते, भाई फिजिकल डिफरेंस हो सकते हैं, ठीक है, यानी फिजिकल शारीरिक अंतर भी पाए जा सकते हैं। शारीरिक अंतर, शॉर्टनेस और टॉलनेस ऑफ स्टेचर, यानी किसी की बॉडी लंबी होती है, कोई लंबा होता है, कोई छोटा होता है, ठीक है। डार्कनेस और फेयरनेस, कोई गोरा होता है, कोई काला होता है, तो उसके बेसिस पे भी हो सकता है। कोई फैटी होता है, कोई थिन होता है, यानी कोई मोटा होता है, कोई पतला भी होता है, ठीक है। कोई कमजोर होता है, कोई स्ट्रोंग होता है, तो उसके बेसिस पे भी differences पाए जा सकते हैं। तो ये हुए फिजिकल differences, यानी शारीरिक अंतर, यानी शरीर में जो अंतर होता है, ठीक है। फिर है मेंटल differences, यानी दिमाग से भी अलग हो सकते हैं, यानी मानसिक मतभेद भी हो सकते हैं, मानसिक अंतर भी हो सकते हैं। जैसे कि मेरी सोच कुछ हो सकती है, मेरे भाई की या मेरी बहन की कुछ और हो सकती है, या फिर आप लोग हैं, आप लोगों की सोच कुछ और हो सकती है। अब जैसे कि कोई भी दो बंदे हैं, एक सोच रहा है कि भाई मुझे तो सरकारी नौकरी चाहिए, दूसरा सोच रहा है कि जॉब होनी चाहिए, कैसी भी हो, अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, हमें अपना टैलेंट दिखाना है, ठीक है। इंटेलिजेंस, इंटेलिजेंस कोई बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंस हो सकता है, कोई बहुत कम हो सकता है, कोई मीडियम भी हो सकता है, तो इंटेलिजेंस में भी अंतर पाया जाता है। अंडरस्टैंडिंग में, यानी कोई समझदार हो सकता है और कोई समझने वाला भी हो सकता है। जैसे कि आप लोग अपने घर में, आपकी मम्मी आपको समझती हैं, आपके पापा आपको समझते हैं, लेकिन पड़ोसी आपको नहीं समझते, ठीक है। या फिर किसी की शादी हो रही है तो पत्नी समझती है, पति समझता है, तो अंडरस्टैंडिंग में भी डिफरेंस हो सकता है। और बहुत से लोग ऐसे हैं वो समझाने पे भी नहीं समझते हैं, तो उसमें भी differences पाया जा सकता है, ठीक है। तो बहुत तरह के मेंटल differences भी हो सकते हैं, ठीक है। इमोशनल differences, सिंपैथी और एम्पैथी डिफरेंस हो सकता है। कोई बहुत ज़्यादा सहानुभूति वाला हो, को, कोई बहुत ज़्यादा बहुत जल्दी रोने वाला हो, कोई बहुत स्ट्रोंग हो कि बिल्कुल भी ना रोता हो, तो इमोशनल differences भी पाए जाते हैं। मैंने ऐसे ऐसे सख्त बच्चे भी देखे हैं जो बिल्कुल भी नहीं रोते, है ना, कितना भी पीट लो, कितना भी मार लो, ऐसे सख्त खड़े रहेंगे कि उन्हें इतना कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। तो इमोशनल differences भी होते हैं। और कुछ ऐसे होते हैं कि देखते ही दूसरा कोई रो रहा है तो अगर हम उसे देख रहे हैं तो भी हमारी आंख में आंसू हो जाए, तो इमोशनल differences भी होते हैं, ठीक है। सोशल differences क्या हो सकता है, कोई इंट्रोवर्ट भी हो सकता है, कोई एक्सट्रोवर्ट भी हो सकता है। इंट्रोवर्ट को अगर देसी भाषा में कहा जाए तो घुन्ने लोग जो होते हैं कि भाई मन मन में ही किसी से बात नहीं करेंगे, किसी से बोलेंगे नहीं, तो वो होते हैं इंट्रोवर्ट, ठीक है। एक्सट्रोवर्ट क्या होते हैं, जो बातूनी होते हैं, बहुत ज़्यादा बोलते हैं, मन में कुछ नहीं रखेंगे, बस बोलते रहेंगे, ठीक है। तो ये होते हैं एक्सट्रोवर्ट। तो इनमें भी differences पाए जा सकते हैं कि कुछ बच्चे जाएं, कुछ भी इंडिविजुअल क्या हैं, इंट्रोवर्ट हो सकते हैं, कुछ एक्सट्रोवर्ट हो सकते हैं, ठीक है, बहिर्मुखी और अंतर्मुखी, ठीक है। इंटरेस्ट डिफरेंस भी हो सकता है, यानी रुचि में भी अंतर हो सकता है। किसी को स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट आ रहा हो, पढ़ाई में ना हो, ठीक है। किसी को डांस में भी इंटरेस्ट हो सकता है, कोई अपना डांस में करियर बनाना चाहता हो, उसे डांस में इंटरेस्ट हो। किसी को म्यूजिक में भी हो सकता है कि भाई म्यूजिक में मुझे जाना है, पढ़ाई मुझे करनी नहीं है, ठीक है। और क्या बोलते हैं, कुकिंग में भी हो सकता है। जैसे लड़कियां, कोई लड़की ऐसा नहीं है कि भाई पढ़ाई में अच्छी नहीं है तो क्या पता कुकिंग में अच्छी हो, कुकिंग में भी तो करियर बन सकता है। तो बहुत से इंटरेस्ट सबके अलग अलग होते हैं, ठीक है। एटीट्यूड डिफरेंस यानी रवैये में भी अंतर हो सकता है, किसी का एटीट्यूड कैसा होता है, किसी का कैसा होता है, ठीक है।
लर्निंग एबिलिटी डिफरेंस होता है, यानी सीखने की क्षमता में अंतर होता है कि भाई दो बच्चे हैं, चार बच्चे हैं, सब अलग अलग तरीके से सीखते हैं। अब जैसे कि आप लोग हैं, कैमरे के पीछे कितने लोग देख रहे होंगे, कोई किसी तरीके से सीखता है, कोई किसी तरीके से, कोई सौ का सौ परसेंट ही सीख लेता है जितना पढ़ाया गया है, कोई किसी को साठ परसेंट समझ में आता है, किसी को सत्तर आता है, किसी को अस्सी आता है और किसी को बिल्कुल भी नहीं आता है, है ना। वैल्यू differences भी हो सकते हैं, यानी मूल्य मतभेद भी हो सकते हैं, भाई किसी के मूल्य कुछ हैं, किसी के मूल्य कुछ हैं, ठीक है। पर्सनैलिटी डिफरेंस भी हो सकता है, यानी व्यक्ति व्यक्तित्व में मतभेद भी हो सकता है, किसी की पर्सनैलिटी कैसी हो, किसी की जैसे कहते हैं कि एजुकेशनल बंदा है, किसी की पर्सनैलिटी ओल्ड हो सकती है, किसी की मॉडर्न हो सकती है, कैसे भी हो सकती है, ठीक है। अब व्यक्तिगत विभिन्नता के क्षेत्र कौन से होते हैं? भाई तीन ही क्षेत्र होते हैं हमारे, सिंपल जो डोमेन है वो तीन ही डोमेन है। कॉग्निटिव यानी हमारे दिमाग से रिलेटेड, जिसे संज्ञानात्मक पक्ष बोलते हैं। अफेक्टिव, अफेक्टिव डोमेन यानी हमारे इमोशन से रिलेटेड, ठीक है। और साइकोमोटर यानी हमारे डूइंग एस्पेक्ट से रिलेटेड, तो इनके बेसिस पे भी डिफरेंस हो सकते हैं। कॉग्निटिव यानी हमारी मेंटल एबिलिटी जो होती है इनके इनके बेस पे भी अंतर पाया जाता है, इमोशन के बेस पे भी अंतर पाया जाता है, और डूइंग एक्टिविटी किसी की कैपेबिलिटी ज़्यादा है किसी की कम है। जैसे कि रेस कर रहे हैं, कुछ बच्चे दौड़ पाते हैं, कोई बिल्कुल भी नहीं दौड़ पाता, तो क्या है उसमें भी differences पाए जाते हैं, ठीक है। थोड़ा सा देख भी लेते हैं कि कॉग्निटिव डोमेन क्या है। कोई भी दो बालक बुद्धि में एक जैसे नहीं होते, दोनों बालकों की चिंतन शक्ति अलग अलग होती है, ठीक है, यानी थिंकिंग पावर सबकी अलग होती है। उनकी शैक्षिक उपलब्धि भी भिन्न भिन्न पाई जाती है, यानी जो एजुकेशनल अचीवमेंट है वो भी अलग पाई जाती है, ठीक है। और वो बालक सृजनात्मकता में भी भिन्न पाए जाते हैं, यानी क्रिएटिविटी भी उनकी डिफरेंट होती है, कोई ज़्यादा क्रिएटिव है, कोई कम क्रिएटिव है, ठीक है। भावनात्मक क्षेत्र यानी अफेक्टिव डोमेन, यानी भावनात्मक क्षेत्र से क्या अभिप्राय है कि कोई भावात्मक या भावनात्मक विभिन्नता भी पाई जा सकती है, कि उनके रुचि, उनके जीवन मूल्य, उनके अभिप्रेरणा, उनके गुण अवगुण में भी विभिन्नता पाई जा सकती है, ठीक है। कोई वीक होता है इमोशनली, कोई स्ट्रोंग होता है। वही बात है जो अभी हम कर रहे थे कि किसी को जल्दी रोना आ जाता है, किसी को बिल्कुल भी नहीं आता, है ना। फिर है साइकोमोटर डोमेन। साइकोमोटर से क्या मतलब है कि क्रियात्मक क्षेत्र में भिन्न होते हैं, शारीरिक क्रिया में भिन्न होते हैं, जैसे कि फिजिकल एबिलिटी, फिजिकल एक्शंस जो होते हैं उसमें भी differences पाए जाते हैं। शारीरिक सहन शक्ति में भी भिन्न होते हैं कि बहुत से लोग क्या होते हैं, जैसे कि स्कूल में आपने बच्चे देखे होंगे, जैसे कि आज सारे बच्चों की पिटाई हो रही है तो उसमें से दस बच्चे तो रो रो के बुरा हाल हो रहा होगा, और कुछ ऐसे बच्चे होते हैं कि स्टिक सामने आ रही है, हाथ दिए जा रहे हैं कि पीटता रहे, टीचर ही पीट पीट के थक जाएगा, लकड़ी फेंक देगा भैया, लेकिन उन्हें असर नहीं पड़ेगा। तो ये क्या है, किसी की शारीरिक सहन शक्ति भी अलग होती है, ठीक है, किसी की कमज़ोर होती है, किसी की बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, किसी की मांसपेशियाँ कमज़ोर होती हैं, किसी की बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती हैं। तो इस तरह के अंतर भी पाए जाते हैं, यानी साइकोमोटर डोमेन में भी differences पाए जाते हैं, ठीक है। जैसे कि रेस की बात मान सकते हैं या खेलने की बात मान सकते हैं, कोई ज़्यादा खेल सकता है, कोई बिल्कुल भी नहीं खेल सकता, थोड़ी देर में ही थक जाता है। कोई काम करने की कैपेबिलिटी कि जैसे चलो मैं ही हूँ, मैं बहुत जल्दी थक जाती हूँ, कोई दूसरा बंदा हो बिल्कुल भी ना थके, है ना, तो उसके ऊपर भी differences होते हैं, ठीक है। अब इनका कारण क्या है, किस वजह से differences होते हैं? भाई हेरिडिटी की वजह से भी हो सकते हैं, यानी हमें अपने माँ बाप से जो चीज़ें मिल रही हैं, जैसे कि व्यक्ति हेरिडिटी में क्या अंतर हो सकता है, बालों का कलर, बालों का कलर जो विभिन्न पाया जाता है, किसी के बाल बिल्कुल लाल होते हैं, किसी के काले होते हैं, किसी के जेनेटिक ऐसे होते हैं कि सफ़ेद बाल बहुत सारे होते हैं सिर में, जैसे कि मेरे चाचा जी की बेटी है, उसके सिर में बहुत सारे सफ़ेद बाल हैं, तो वो क्या है, हेरिडिटी की वजह से है, उसकी मम्मी को भी ऐसा ही है, ठीक है। तो इसकी वजह से भी differences पाए जा सकते हैं। जैसे कि क्लास में मान लो चालीस बच्चे हैं तो सबका क्या है, स्किन टोन, स्किन टोन भी अलग मिलेगा, यानी कोई काला है गोरा है, तो ये किस वजह से है, हेरिडिटी की वजह से। हमारी आंखों का रंग, हमारी बालों का रंग, हमारी बॉडी शेप, हमारी स्कल की शेप, तो सारी चीज़ें किसकी वजह से हैं, हेरिडिटी की वजह से, ठीक है। एनवायरनमेंट की वजह से भी differences पाए जा सकते हैं, क्योंकि हेरिडिटी से अलग जो अगर दूसरी चीज़ हमारे डेवलपमेंट में कोई आती है तो वो आती है एनवायरनमेंट, ठीक है। एनवायरनमेंट यानी हमारा फिजिकल डेवलपमेंट, हमारा सोशल डेवलपमेंट, हमारा इमोशनल डेवलपमेंट, ठीक है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ठीक है। तो बहुत सारे हो सकते हैं, सोशल, इमोशनल, फिजिकल। तो ये किसकी वजह से है, एनवायरनमेंट की वजह से। किसी को अच्छा एनवायरनमेंट मिल रहा है तो वो उसे अच्छी चीज़ें मिल रही हैं तो वो आगे तक जाएगा, किसी को नहीं मिल रही हैं तो वो पीछे रह जाता है, है ना। एज और इंटेलिजेंस की वजह से भी डिफरेंस हो सकता है, ये भी कारण हो सकता है कि उम्र में दो बच्चे क्या हैं, सेम भी हो या एक की दो साल आगे हो तो वो इंटेलिजेंट हो सकता है, ठीक है। तो इंटेलिजेंसेस क्या है, इसके बेस पे भी डिफरेंस हो सकता है, ये भी कारण हो सकता है। इंटेलिजेंसी, कोई जन्म से इंटेलिजेंट होता है, जैसे कि हेरिडिटी के बेस पे ही मान लेते हैं कि कोई जन्म से इंटेलिजेंट होता है, वो आगे तक होशियार ही रहता है, है ना। कोई कमज़ोर पैदा होता है, कमज़ोर यानी मेंटली कि पढ़ाई में कमज़ोर है तो वो कमज़ोर ही रहेगा चाहे कितनी भी मेहनत कर ले। तो इंटेलिजेंसी के बेस पे भी differences होते हैं, तो ये भी कारण हो सकता है। मैच्योरिटी भी कारण हो सकता है कि कोई जल्दी मैच्योर हो जाता है, कोई लेट मैच्योर होता है, है ना। जैसे कि लड़कियां हैं, लड़कियां जल्दी मैच्योर हो जाती हैं एज़ कंपेयर टू बॉयज़, है ना, तो ये भी कारण हो सकता है। सेक्स के बेस पे भी हो सकता है। सेक्स की भी वही बात है कि लड़कियां जल्दी ग्रो कर जाती हैं, बड़ी दिखने लगती हैं। जैसे कि एट नाइन्थ की अगर लड़कियां देखें तो वो बड़ी दिखने लगती है, लेकिन लड़के क्या हैं, लड़के एकदम से ग्रोथ करते हैं, वो इलेवेंथ में जाके बड़े दिखेंगे, ठीक है।
तो सेक्स भी कारण हो सकता है, क्रिएटिव पावर भी कारण हो सकती है, कोई ज़्यादा क्रिएटिव होता है, कोई कम होता है, ठीक है। कास्ट, रेस, कल्चर और नेशन भी कारण हो सकते हैं कि भाई हमारे यहाँ का रहन सहन कुछ अलग है, खाना पीना अलग है, अगर हम दूसरी कंट्री में जाएं तो वहाँ का रहन सहन बिल्कुल अलग है, खाना पीना अलग है, वहाँ का ड्रेसिंग सेंस अलग है, वहाँ बोलने की स्टाइल अलग है, ठीक है। जाति में भी अंतर पाए जा सकते हैं कि हमारी जाति में कुछ चीज़ें होती हैं, दूसरी जाति में कुछ चीज़ें होती हैं, तो ये भी कारण हो सकता है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। हमारा ये टॉपिक था individual differences, छोटा सा टॉपिक था और बहुत ही सिंपल टॉपिक है, सभी को समझ आया होगा। बिल्कुल अपनी नॉर्मल लाइफ से जोड़ के भी हम इसे पढ़ सकते हैं। तो क्या बोलते हैं, पेपर में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, individual differences का रख के दे देगा कि किस वजह से होता है, उसमें हेरिडिटी, एनवायरनमेंट, तीन चार फैक्टर लिख देगा, ऑल ऑफ the above लिख देगा, या कुछ भी कोई अटपटा ऑप्शन डाल सकता है। तो क्वेश्चन भी इसके बेस पे हम कर लेंगे। तो आज की क्लास में इतना ही रखते हैं। बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी ऑन करके जाएं, ठीक है।